लक्ष्मीकांत बुक की वीडियो फोर में आज हम बात करेंगे charter act of 1813 की और charter act of 1833 की, ठीक है? <clears throat> तो सबसे पहले इस एक्ट में ट्रेड मोनोपोली को अबोलिश कर दिया गया, ठीक है? जो ट्रेड मोनोपोली जो थी ईस्ट इंडिया कंपनी की, उसको बिल्कुल अबोलिश कर दिया गया और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बोला गया कि टी के ऊपर आपकी मोनोपोली है, ठीक है? बाकी सब उसको, बाकी सबकी अबोलिश कर दी गई, ठीक है? अब ये बोला गया कि ब्रिटिश क्राउन जो है वो मालिक है ईस्ट इंडिया कंपनी के, ठीक है? जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो उसको को उसका मालिक जो कौन है वो ब्रिटिश क्राउन है, ठीक है? तो उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप जो था, क्रिश्चियन मिशनरीज को बोला गया कि आप इंडिया में आके अपने अपने धर्म का प्रचार कर सकते हो, ठीक है? ये भी charter act of 1813 में ये भी बोला गया, ठीक है? और आगे है, अब ये भी बात की गई जो ब्रिटिश टेरिटरी जो है, ठीक है, उन जगहों पे वेस्टर्न एजुकेशन दी जाएगी, ठीक है, उस जगह में वेस्टर्न एजुकेशन फैलाई जाए, ठीक है। अब लोकल गवर्नमेंट को बोला गया कि आप भी लोगों पे टैक्स लगा सकते हो, ठीक है, ये लोकल गवर्नमेंट भी टैक्स इम्पोज कर सकती है लोगों में, ये भी बोला गया charter act of 1830 में, ठीक है। तो ये था फ्रेंड्स charter act of 1813। तो आप बात करते हैं charter act of 1833, ठीक है। Charter act of 1833 की अगर बात करें तो सबसे पहले काम जो हुआ वो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया का दर्जा दे दिया गया, ठीक है। और पहले गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बने लॉर्ड विलियम बेंटिक, ठीक है। उसके बाद जो भी सिविल पावर थी, मिलिट्री पावर के ऊपर जो कंप्लीट अथॉरिटी जो थी, वो फुल अथॉरिटी किसके पास आ गई? गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के पास, ठीक है। और जो बॉम्बे बॉम्बे में प्रेसिडेंसी, मद्रास प्रेसिडेंसी के पास जो छोटी मोटी पावर भी थी, ठीक है, वो भी उसके हाथों से छीन ली गई और वो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के पास आ गई, ठीक है। उसके बाद इससे पहले जो भी लॉ बने, ठीक है, अब उसको बोला गया रेगुलेशन, ठीक है। और इससे आगे जो भी लॉ बनेंगे और उसको क्या बोला जाएगा? एक्ट, ठीक है। ये भी आपकी बुक में ये लिखा गया है, ठीक है। ईस्ट इंडिया कंपनी पहले क्या थी? कमर्शियल कंपनी थी, है ना, टी और चाइना के साथ वो ट्रेड कर सकती थी, लेकिन अब वो ये भी नहीं कर सकती थी, ठीक है, ये भी उससे छीन ली गई, ठीक है। अब ईस्ट इंडिया कंपनी के पास सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव का थोड़ा बहुत काम बचा था, ठीक है, उसके ऊपर थोड़ी बहुत अथॉरिटी थी एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर, ठीक है, और ट्रेड वगैरह उनसे छीन लिया गया, ठीक है। और उसके बाद जो इम्पोर्टेंट काम हुआ इस charter act of 1833 में, ये बोला गया एक ओपन कंपटीशन किया जाएगा, ठीक है। और कहा गया इंडिया को आप किसी भी तरीके की पोस्ट पे, ठीक है, अब ये कहा गया कि इंडिया को आप किसी भी तरीके की पोस्ट या एम्प्लॉयमेंट करने से नहीं रोक सकते, ठीक है। अब नहीं रोकेंगे इंडिया को किसी भी एम्प्लॉयमेंट करने में, ठीक है, या किसी भी पोस्ट में जाने के लिए नहीं रोकेंगे, ठीक है। ये था हमारा charter act of 1833, ठीक है। उम्मीद करता हूँ charter act of 1813 और 1833 आपको अच्छे से डिटेल में समझ में आया होगा, ठीक है।